Mhow के चोरडिया गाँव के सरकारी स्कूल में छोटे छोटे बच्चों से शिक्षक भरवाते हैं पानी। अत्यधिक ट्रैफिक वाले रोड किनारे लगे हैंडपंप से भारी भारी कैंपर भर के लाते हैं बच्चे। न तो स्कूल प्रशासन को है बच्चों की सुरक्षा की चिंता, न ही अभिभावकों को है किसी बात की आपत्ति। Malwa Mirror की रिपोर्ट। गत दिनों Malwa Mirror की टीम Mhow तहसील के ग्राम चौरडिया से निकल रही थी, जब वह तहसील भर में लोकसभा चुनाव को लेकर प्रशासन और चुनाव आयोग द्वारा की जा रही तैयारियों का जायजा लेने के लिए भगोरा, आंबा चंदन आदि गांवों की ओर जा रही थी। इस दौरान हमारी टीम जब चौरडिया पंचायत के पास से निकल रही थी तो नज़रें अचानक रेल पटरी के किनारे लगे एक हैंडपंप पर पड़ी, जहां पास ही स्थित शासकीय मिडिल स्कूल के छोटे छोटे बच्चे बड़े बड़े कैंपर लेकर आए थे और स्कूल स्टाफ व बच्चों के लिए पानी भर रहे थे। बच्चों से जब हमने पूछा तो उन्होंने बताया कि समस्त स्कूल स्टाफ और बच्चों के लिए पानी भरकर लाने का जिम्मा बच्चों का ही होता है। पानी भरने वाले बच्चों ने यह भी बताया कि उनके विद्यालय में जो मध्याह्न भोजन बनता है, उसके लिए पानी का प्रबंध का कार्य भी बच्चों के जिम्मे ही होता है।
यहाँ हम आपको बता दें कि तहसील की मुख्य ग्रामीण सड़क के किनारे पर यह शासकीय विद्यालय स्थित है, जिस पर हल्के और भारी वाहनों के आने जाने का सिलसिला दिन भर चलता है। इसके साथ ही Mhow खंडवा रेल लाइन के गेज परिवर्तन का कार्य भी चल रहा है, जिसके चलते उसी हैंडपंप से लगी सड़क पर भारी वाहन और डंपरों के आने जाने का क्रम भी लगातार चलता रहता है। ऐसे में भी विद्यालय के जिम्मेदार अधिकारी पता नहीं क्या सोचकर इन बच्चों की जान जोखिम में डालते हैं, यह किसी भी समझदार की समझ से परे है। इस बारे में जब विद्यालय की प्रिंसिपल श्रीमती माला लाल जैकब से फ़ोन पर बात की तो उन्होंने बताया कि उनके विद्यालय में चपरासी नहीं है, जिस कारण से बच्चों से ही पानी भरवाना पड़ता है।